अगर आप मार्सलाट से रिलेटेड वीडियोज को देखना चाहते हैं तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकोन जरूर प्रेस करें और आल नोटिफिकेशन्स इनेबल कर लें जिससे हमारी नई वीडियो की नोटिफिकेशन्स आप तक नबस्कार दोस्तों मेरा नाम है सतीज कुमार चीफ कोच और आप यूशारे मार्सलाथesting की आख बर आप सब को कराटे सीखने से पहले ये पता होना चाहिए कि कराटे है क्या कराटे एक कला है खाली हाथ अपनी आत्मरक्षा करना कराटे में बहुत सारी टेक्निक्स होते हैं बहुत सारे किकिंग और पंचेज के वेरियेशन होते हैं काता होते हैं कुमीते होते हैं जिसे आप एक गुरू की सहायता से ही सीख सकते हैं कराटे को आप किसी भी उमर मे सीख सकते हैं बस आप में सीखने की लगन होनी चाहिए पर आपको ये देहान रखना चाहिए कि सिर्फ वीडियो देखने से ही आप कराटे नहीं सीख सकते आपको कराटे की regular training करनी चाहिए जिससे आपकी speed, stamina, strength और confidence बढ़ता है जब आप किसी मुसीबत में पढ़ते हैं तो आप अपनी आत्मरक्षा कर सकते हैं अक्षर हमने देखा है कि कुछ लोग वीडियो को देखकर बिना training के ही कराटे के moves करना शुरू कर देते हैं जिसके कारण जब वो किसी मुसीबत में पढ़ते हैं, तो हो सकता है कि उनके वो moves काम ना आए क्योंकि उन्होंने उन moves की एक या दो बार training की है और उन्हें लगता है कि वो सीख चुके हैं तो आप इस गलत फैमी में ना रहें karate की regular training करें इसलिए मैं आपके लिए आया हूँ शुरुआत से karate और self defense की training करवाने के लिए आप हमारे YouTube चैनल पर जाकर हमारी वीडियो को देखकर karate की regular training ज़रूर करें अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो आप हमारे YouTube चैनल को subscribe करें और bell icon को ज़रूर प्रेस करें थाकि हमारी new वीडियो की करेंगे मारीग को कर दो कर दो कर दो झाल, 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 झाल